नमस्कार, स्वागत है आपका गायत्री ज्योतिष केंद्र में एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज मैं आपको बताऊंगा कि पैसे का लेन देन करते समय यदि हम अपने हाथ की अंगुलियों का सही इस्तेमाल करें और देते समय भी लेते समय भी, तो इससे हमें हमारे जीवन में पैसे से जुड़ी हुई समस्याओं का समाधान मिल सकता है। और इसके अलावा यदि हमारे ऊपर पे कोई कर्जदारी है, कोई तंगहाली है, तो उससे भी हमें समाधान मिलकर हम पैसे को प्रचुर मात्रा में अपने पास स्थिर भी कर सकते हैं। पूर्व में पूर्वज लोग इस विधि का इस्तेमाल करते थे, उस समय पैसे का लेन देन बहुत कम हुआ करता था, किंतु जब भी करते थे तो इसी विधि से वह करते थे। आज भी जो जानकार लोग हैं इसी विधि का इस्तेमाल करते हैं। तो आजकल तो बैंकिंग है, फ़ोन पे ही है, तो आप भी अगर चाहें तो इस विधि का इस्तेमाल कर कर लाभ उठा सकते हैं। तो जानते हैं लेते समय और देते समय कैसे किन अंगुलियों का प्रयोग किया जाता है। कहा गया है कि पैसे को देते समय पांचों अंगुलियों का इस्तेमाल करना चाहिए। उसके कुछ फ़ायदे भी बताए गए हैं, एक आध वह मैं आपको बताऊंगा। और क्योंकि यह तो आप सभी जानते हैं कि अंगुलियों में पांचों अंगुलियों में नौ ग्रहों का वास होता है। हम क्योंकि जिसमें रत्न भी पहनते हैं, या सूर्य की अंगुली है, या चंद्र की है, या शनि की है, या या शुक्र की है, हम सभी इस चीज़ को जानते हैं। तो कहा गया है कि पांचों अंगुलियों से पैसा देते समय सबसे पहले तो उसको पूर्ण तरीके से पैसा चला जाता है। इसके अलावा पिछले जन्म में या पूर्व में उसका यदि कोई लेना देना आपका रहता है तो पांचों अंगुलियों के इस्तेमाल करने से वह भी चला जाता है। इसके अलावा यदि आपने किसी अन्य व्यक्ति का भी कर्जा देना है, पैसा देना है, तो उसको पांचों अंगुलियों का इस्तेमाल करते हुए देने से आपके अन्य लोगों का पैसा भी फटाफट आपके, यानी कि जल्दी ही आप उसको देने का योग भी इससे बन जाता है। इसके अलावा यह भी कहा गया है कि पांचों अंगुलियों से आपके द्वारा दिया गया धन आपके द्वारा दान स्वरूप भी वह माना गया है। अब बात करते हैं कि पैसे को लेते समय कितने अंगुलियों का इस्तेमाल करना चाहिए। कहा गया है कि पैसे को लेते समय सिर्फ तीन अंगुलियों का आपने इस्तेमाल करना चाहिए। इसके पीछे का कारण यह बताया गया है कि यदि सामने वाले का वह पैसा कुछ गलत मार्ग से आया है या गलत तरीके का है तो वह उसी को मुबारक, आपके तीन अंगुलियों से लेने से वह आपके लिए शुद्ध हो जाता है, उसका कोई पाप इत्यादि आपको नहीं लगता है। इसके अलावा यह भी कहा गया है कि यदि उस, क्योंकि पैसे को हमेशा दान पुण्य में जाना चाहिए, यदि वह पैसा उस व्यक्ति की ओर से दान पुण्य में नहीं गया है तो वह दान पुण्य में भी उसकी ओर से चले जाए, तो इसलिए तीन अंगुलियों से लेने से वह आपकी ओर शुद्ध रूप से आता है, उस पैसे का दान पुण्य भी उसकी ओर से माना जाता है। इसके अलावा कहा जाता है कि तीन अंगुलियों से पैसा लेने में ब्रह्मा, विष्णु, महेश, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और कुबेर देवता का आशीर्वाद हमेशा हमारे पास, हमारे ऊपर बना रहता है और कभी भी धन की हमें जीवन में कभी समस्या नहीं आती है। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि किन तीन अंगुलियों के इस्तेमाल से आपका धन कहाँ जाता है, तो उसमें बताया गया है अंगूठा यानी कि यह शुक्र का ग्रह का रहता है और शुक्र लक्ष्मी के कारक होते हैं, तो इसका हमेशा ही इस्तेमाल होता है, लेते समय भी देते समय भी। तो एक शुक्र की अंगुली, दूसरी गुरु की अंगुली और तीसरी शनि की अंगुली, यदि इन तीन से हम पैसा लेते हैं तो कहा गया है कि यह पैसा हमारी भोग विलासिता में खर्च होता है, यानी कि भूमि, ज़मीन, जायदाद, अपनी सुख सुविधाओं की चीज़ों का हम अपने जीवन में बहुत ज़्यादा अर्जन करते हैं। इसके अलावा यदि यही पैसा इन तीन चीज़ों से पे तीन अंगुलियों से लेते हैं, शुक्र की अंगुली, शनि की अंगुली और सूर्य की अंगुली, बहुत से लोगों की आदत होती है, अपनी अपनी आदतें होती हैं, तो यह पैसा उनका धर्म कर्म में जाता है, यानी कि उस पैसे का इस्तेमाल बहुत अच्छा होता है और बहुत शुभ यह पैसा माना जाता है। इस पैसे से कहीं ना कहीं जीवन में ग्रोथ होती है और यह पैसा कभी खराब जगह, गलत मार्ग में नहीं जाता है। अब बात करते हैं कि यदि हम इन तीन से पैसों का इस्तेमाल करें, अगर कोई करता है तो इसका फल क्या बताया गया है। गया है कि इस तरीके से पैसा लेना या तो व्यक्ति को साधु बना देता है या व्यक्ति को बुलंदियों पर भी पहुंचा देता है। तो आज के समय में तो हम लोग कंप्यूटर है, फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं। यदि हम पैसा लेते समय कहीं से एक्सेप्ट कर रहे हैं तो इन तीन का इस्तेमाल करें और देते समय पांचों उंगलियों का इस्तेमाल करें, तो समझ लीजिए, समझ सकते हैं कि आने वाला समय हमारे लिए बहुत अच्छा शुभ हो सकता है, क्योंकि यह पूर्व में से चली आ रही रीतियां हैं, विधियां हैं, इनका उल्लेख है, हर जगह पे लोग इनको मानते हैं, तो यह कभी गलत नहीं हो सकती है और हमें हमने अपने जीवन में इनका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। तो यही आज की जानकारी थी। भले ही थोड़ा सा समझाने में थोड़ा ऊपर नीचे रह सकता है, किंतु जानकारी आपको हमने बहुत सत्य और सिद्ध जानकारी दी है। तो आपको अच्छी लगती है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं, और जो लोग नए आए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर करिए, क्योंकि ऐसी जानकारी हम आपको समय-समय पे लाते रहेंगे, देते रहेंगे। और नोटिफिकेशन बेल आइकन को अवश्य ही प्रेस करिए। तो मिलेंगे ऐसी किसी जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा।